दिनदहाड़े युवती को गोली मारकर की गई हत्या, इलाके में फैली सनसनी। आरोपी के घर चला बुलडोजर, देर रात आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया। धार जिले के वसंत विहार कॉलोनी में दिन दहाड़े युवती की गोली मारकर हत्या करने का मामला सामने आया है, जहां आरोपी दीपक राठौर ने युवती के सर पर गोली मार दी, जिसके चलते उसकी मौके पर मौत हो गई। घटना के बाद लोगों पर लोगों की बड़ी संख्या मौके पर पहुंची और देखते ही देखते काफी भीड़ लग गई। मौके पर त्वरित पहुंची धार पुलिस अधीक्षक मनोज कुमार सिंह भी मौके पर पहुंच चुके हैं। इस मामले में पुलिस के द्वारा बारीकी से कार्रवाई की जा रही है, लेकिन युवती के शव को पोस्टमार्टम के लिए धार जिला अस्पताल भेज दिया गया है। आपको बता दें कि इस मामले में पुलिस ने मर्ग कायम कर जांच शुरू कर दी है। प्रारंभिक तौर से ये मामला प्रेम प्रसंग का नजर आ रहा है। वहीं प्राप्त जानकारी के अनुसार युवती का नाम पूजा चौहान निवासी खाटवाला राजौद बताया जा रहा। बताया जा रहा है कि युवती ने पूर्व में आरोपी के खिलाफ छेड़छाड़ का मामला दर्ज कराया था और उसी मामले में बयान दर्ज कराने वाली युवती कोर्ट जा रही थी। दौरान आरोपी ने गोली मार दी। घटना के बाद आरोपी फरार हो गया, जिसकी गिरफ्तारी के लिए दस हजार का इनाम घोषित किया गया।
और आरोपी का हम लोगों का चिन्हित करने के बाद जानकारी लगी है। हमारी टीमें रवाना हो चुकी हैं, उम्मीद है हम जल्दी गिरफ्तार कर लेंगे।
सर आरोपित का घर भी तोड़ने की बात कही जा रही है।
हाँ, संपत्ति का हमने पता कराया है और उसकी संपत्ति मकान अवैध रूप से बना ज्ञात हुआ है, उसके खिलाफ हम लोग कार्रवाई कर रहे हैं।
वहीं आरोपी के घर पर बुलडोजर भी चलाया गया। धार शहर में एक सनसनीखेज गोलीकांड में युवती की मौत के बाद जिला प्रशासन भी सख्त हुआ है। ब्रह्माकुंडी में आरोपी दीपक का घर जमींदोज करने की की गई बड़ी संख्या में प्रशासनिक अमला और पुलिस बल मौजूद। बुधवार लगभग साढ़े ग्यारह बजे वसंत विहार कॉलोनी में सरेराह आरोपी दीपक ने 22 वर्षीय पूजा चौहान को गो, मारी गोली। युवती की हुई थी मौके पर ही मौत। पुलिस ने आरोपी दीपक पर दस हजार रुपए का इनाम रखा है। हालांकि अब सूत्रों से ये सूचना मिल रही है कि आरोपी दीपक राठौर को धार पुलिस ने देर रात गिरफ्तार कर लिया है। कोर्ट में बयान दर्ज करने जा रही युवती की हत्या के बाद पुलिस और कानून व्यवस्था पर भी सवाल उठ रहे हैं। धार से जितेंद्र सोनी, CID news, Madhya Pradesh.